जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Unique Gyan में। आज हम BA six semester geography paper first का यूनिट सेकंड के मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ questions देखेंगे। इसके पहले हमने यूनिट वन का एक वीडियो लेक्चर बना दिया है, जिसमें आपको हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस थे, MCQ थे, वो हमने बहुत ही अच्छे तरीके से बताए हैं। आपके बहुत ही ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे, सर इस सीरीज़ को जल्दी कंप्लीट कीजिए, तो ये सीरीज़ अब स्टार्ट कर दी गई है और अच्छे से अब कंप्लीट कराई जाएगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ Telegram चैनल ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर सभी Classes यहाँ जो कराई जाती हैं सभी के PDF नोट्स प्रोवाइड कराए जाते हैं। हर एक चैप्टर जो कराया जाता है, आपका जो geography paper first syllabus है यह भी सब्जेक्टिव जिसका पेपर है या आपका जो ऑब्जेक्टिव है, दोनों लोगों के लिए इम्पोर्टेंट पूरी Classes syllabus पूरा कंप्लीट कराया गया है और उसके नोट्स भी आपको प्रोवाइड कराए गए हैं Telegram चैनल पर, तो आप वहां से देख सकते हैं। अच्छे से आपको हर एक बात क्लियर हो जाएगी, आपका चैप्टर हर एक क्लियर हो जाएगा। तो कहीं से भी आपसे प्रश्न पूछा जाए तो आप वहां से देख सकते हैं। हालांकि जो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ है, अगर आपके ऑब्जेक्टिव पेपर हैं तो सीधे-सीधे प्रश्न यहाँ से आपको देखने को मिलेंगे। कई यूनिवर्सिटी में हुआ है एग्ज़ाम जो, उसमें हमें देखने को मिला कि हमने जो अभी तक वीडियोस बनाए हैं उसमें से ही क्वेश्चन आपको देखने को मिले हैं। तो चलिए देखते हैं यूनिट सेकंड में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या-क्या, कौन-कौन से क्वेश्चन हैं। तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दिया करिए और आपके जब भी एग्ज़ाम हो जाए तो आप अवश्य अपने मॉडल पेपर जो है, जो हुआ रहे पेपर, उसको फ़ोटो क्लिक करके अच्छे से Telegram चैनल पर भेज दिया करिए, जिससे उसको हम सॉल्व करा सकें। जिस यूनिवर्सिटी में एग्ज़ाम नहीं हुआ रहता उनके लिए बहुत ही ज़्यादा वह इम्पॉर्टेंट हो जाता है। ये आपका पहला प्रश्न है, दक्षिण पश्चिम मानसून काल में निम्नलिखित स्थानों में से सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? आपका पहला ऑप्शन है कोलकाता, दूसरा है मंगलौर और तीसरा चेन्नई और दिल्ली। इसमें से कहाँ पर मानसून काल में सबसे कम वर्षा होती है एक प्रकार से, तो वह होती है कहाँ पर? चेन्नई में जो है वह सबसे कम वर्षा होती है। दूसरा प्रश्न है, मानसून शब्द की व्युत्पत्ति हुई थी अरबी भाषा से, स्पेनिश भाषा से या फिर हिंदी भाषा से या आंग्ल भाषा से, तो किस भाषा से जो है मानसून शब्द की उत्पत्ति हुई थी? तो आपको ये इसका आंसर हो जाएगा आपके अरबी भाषा से मानसून शब्द की उत्पत्ति हुई थी। बस आप देखते जाइए, अगर आपको आता है तो आप एक कॉपी पेन लेकर अगर बैठ जाएंगे, इनमें से कितना सही हुआ उससे आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा और आपको जानकारी की एक प्रकार से पता भी चल जाएगी। जो भी क्वेश्चन यहाँ कराए जा रहे हैं मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, आपको सीधे सीधे प्रश्न देखने को यहाँ से मिल जाएंगे। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से किस राज्य में दक्षिण पश्चिम मानसून द्वारा वर्षा नहीं होती है? राजस्थान, कर्नाटक, तमिलनाडु, पंजाब। कहाँ पर नहीं होती? तमिलनाडु में नहीं होती है।
अगला क्वेश्चन है चौथा नंबर क्वेश्चन, निम्नांकित में से जहां वर्षा सर्वाधिक परिवर्तनशील है वह स्थान कौन सा है? मतलब सबसे परिवर्तनशील जहां पर वर्षा होती है, केरल, कर्नाटक, मेघालय या राजस्थान, इनमें से कहां पर सबसे परिवर्तनशील वर्षा देखने को मिलती है? राजस्थान में सबसे परिवर्तनशील वर्षा देखने को हमें मिलती है। अगला पांचवा प्रश्न है, भारत में शीतकालीन पवनों की दिशा क्या होती है? ऑप्शंस आपके हैं उत्तर में दक्षिण, उत्तर से दक्षिण, उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व, दक्षिण पूर्व से उत्तर पूर्व। तो किस दिशा में जो है शीतकालीन पवनों की एक प्रकार से दिशा होती है? भारत में जो शीतकालीन पवनें हैं उसकी दिशा क्या होती है? तो उसकी दिशा होती है उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम। आपका ब ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है छठा प्रश्न, अल नीनो शब्द किससे संबंधित है? अल नीनो जो है वह किससे संबंधित है? आपके ऑप्शंस हैं पश्चिमी अवदाब और बंगाल की खाड़ी के अवनमन, सा ऑप्शन है भारतीय मानसून से और द ऑप्शन है उत्तर पूर्व मानसून से। इसमें सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? भारतीय मानसून से जो है अल नीनो संबंधित है। भारत के कोरोमंडल तट पर सर्वाधिक वर्षा होती है, कब होती है? जनवरी फरवरी में या जून सितंबर में, मई या मार्च में और अक्टूबर नवंबर में। कब जो है कोरोमंडल तट पर सबसे अधिक वर्षा होती है? तो वह होती है अक्टूबर नवंबर में सबसे अधिक वर्षा कोरोमंडल तट पर होती है। अगला प्रश्न है, शीतकाल में हिमपात के रूप में वर्षा वाले क्षेत्र हैं, कौन क्षेत्र है? शीतकाल में जो है कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, तीनों जगहों पर शीतकाल में हिमपात के एक प्रकार से जो बर्फबारी होती है वह शीतकाल में कहाँ पर होती है? आपको ये बहुत ही अच्छे से क्वेश्चन आप अच्छे से जब समझ लेंगे तो आप आंसर अच्छे से दे पाएंगे। इसलिए MCQ जो ऑप्शनल क्वेश्चन पेपर होते हैं उसमें सबसे पहले आपको प्रश्न को समझना चाहिए, फिर ऑप्शन देखने चाहिए। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे गर्म महीना होता है? अप्रैल, मई, जून, जुलाई। कौन सा महीना जो है भारत में सबसे गर्म होता है? वह होता है जून। अगला प्रश्न दसवां प्रश्न है, कोपेन ने भारत को कितने जलवायु प्रदेशों में बांटा है? कोपेन जो है महोदय, उन्होंने भारत को कितने जलवायु प्रदेशों में बांटा है? छः, सात, आठ, दस। इसमें से कितने क्षेत्रों में कितने जलवायु प्रदेशों में उन्होंने बांटा है? आठ जो जलवायु प्रदेशों में भारत को उन्होंने बांटा है। किसने? कोपेन महोदय ने। अगला प्रश्न हमारा है ग्यारहवां, कोपेन ने एएस द्वारा भारत के किस क्षेत्र को दिखाया है? पूर्वी हिमालय, पश्चिमी मरुस्थल, केरल तट या तमिलनाडु तट? वह तमिलनाडु तट को उन्होंने दिखाया हुआ है। बारहवां प्रश्न है, भारत में प्रवेश करने वाले शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति कहाँ होती है? तो भूमध्य सागर में उनकी उत्पत्ति होती है। अगला प्रश्न हमारा तेरहवां प्रश्न है, झारखंड में वर्षा किस मानसून से होती है? उत्तर पूर्वी मानसून, दक्षिण पश्चिमी मानसून, नॉर्वेस्टर या इनमें से कोई नहीं। जो नॉर्वेस्टर मानसून है उसी में झारखंड में वर्षा होती है। नॉर्वेस्टर मानसून में झारखंड में वर्षा होती है। अगला हम देखेंगे चौदहवां प्रश्न हमारा है, उत्तर पूर्वी मानसून में सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य कौन सा है? उत्तर पूर्वी मानसून में सबसे ज़्यादा वर्षा कहाँ होती है? असम में, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, उड़ीसा, इन चारों में से सबसे ज़्यादा उत्तर पूर्वी मानसून में अधिक वर्षा सबसे ज़्यादा किस राज्य में होती है? तो वह होती है तमिलनाडु में। अगला प्रश्न हम देखेंगे, पंद्रहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से भारत का मुख्य सूखा क्षेत्र है कौन सा? मुख्य सूखा क्षेत्र है अरावली का पश्चिमी भाग जो है वह भारत का मुख्य सूखा क्षेत्र माना जाता है। सोलहवां प्रश्न है, वर्षा का सर्वाधिक विरलता निम्नलिखित में से कहाँ पाई जाती है? वर्षा की जो है सर्वाधिक विरलता मतलब जो वर्षा है बहुत ही विरल तरीके से होती है, वह कहाँ पाया जाता है? लेह में, जोधपुर, जैसलमेर या बीकानेर। तो लेह जो है वहाँ पर सर्वाधिक विरलता पाई जाती है वर्षा की। आगे देखेंगे सत्रहवां प्रश्न, वर्तमान में भारत की सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान मासिनराम निम्न में से किस राज्य में स्थित है? मासिनराम जो है वह कहाँ स्थित है? मेघालय, त्रिपुरा, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश। तो यह मेघालय में जो मासिनराम है वह मेघालय में उपस्थित है और यहीं पर सर्वाधिक वर्षा आपको देखने को मिलती है भारत में। अगला प्रश्न हमारा है अठारहवां, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक वर्षा होती है? हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, मेघालय, महाराष्ट्र। इसके पहले वाला जो प्रश्न आपने देखा उसी से आपको उत्तर मिल गया कि सबसे ज़्यादा कहाँ पर वर्षा होती है, मेघालय में वर्षा होती है। भारत में वृष्टि छाया प्रदेश कहाँ पर है? हिमालय का पादीय देश प्रदेश, पश्चिमी घाट का पूर्वी भाग, थार मरुस्थल, छोटा नागपुर का पठार। तो कौन सा भाग जो है वह वृष्टि छाया प्रदेश भारत में माना जाता है? तो वह पश्चिमी घाट का पूर्वी भाग जो है वह वृष्टि छाया प्रदेश माना जाता है। बीसवां प्रश्न हमारा है, किस कारण से मुंबई की तुलना में पुणे में वर्षा बहुत कम होती है? कौन सा ऐसा कारण है जो मुंबई की तुलना में पुणे में वर्षा बहुत कम होती है, अर्थात मुंबई में ज़्यादा और पुणे में कम होती है, इसके लिए कौन सा कारण है? यह जो भाग है पुणे वह वृष्टि छाया प्रदेश है, यह भाग जो है वृष्टि छाया प्रदेश में स्थित है, इसलिए वहाँ पर वर्षा कम होती है। इक्कीसवां प्रश्न है, कोपेन के जलवायु विभाजन के अनुसार भारत के किस भाग में लघु गर्म मानसून जलवायु पाई जाती है? किस भाग में पाई जाती है? बीस इक्कीसवां प्रश्न है। इक्कीसवें प्रश्न में ऑप्शंस आपके हैं दक्षिण पश्चिमी तट, उत्तर पूर्वी तट, उत्तरी दक्षिणी तट और दक्षिण पूर्वी तट। तो दक्षिणी पश्चिम तट है, यहाँ पर जो है लघु गर्म मानसून जलवायु पाई जाती है। बाईसवां प्रश्न देखने को मिलेगा, निम्न में से किसने भारत को तापमान, परिसर एवं वर्षा की मात्रा के आधार पर जलवायु प्रदेशों में विभक्त किया है? किसने किया हुआ है? कोपेन ने या ट्विथार्थ ने, स्टाम्प या केंडियो ने या थान ने? किसने किया हुआ है? कोपेन ने किया हुआ है। अगला प्रश्न हम देखेंगे तेईसवां, किस भाग की सिंचाई की कम आवश्यकता होती है क्योंकि वह पानी बचाती है वह कौन सी है? अर्थात कौन सी मिट्टी है, कौन सी भूमि है जिसकी सिंचाई की आवश्यकता कम होती है, पानी की आवश्यकता कम होती है, वह कौन सी मिट्टी है? वह है काली मिट्टी। अगला प्रश्न हमारा है, लेटराइट मृदाओं की प्रधानता है। लेटराइट मृदाएं कहाँ पाई जाती हैं? कोरोमंडली तट में या मालाबार तटीय प्रदेश में, बुंदेलखंड में या बघेलखंड में? तो बघेलखंड में लेटराइट मृदाओं की प्रधानता पाई जाती है। पच्चीसवां प्रश्न है, पीट मिट्टी मुख्यतः पाई जाती है। पीट मिट्टी कहाँ पाई जाती है? कश्मीर, केरल, राजस्थान, गुजरात, इनमें से कहाँ पाई जाती है? पीट मिट्टी जो है वह केरल में पाई जाती है। अगला हमारा प्रश्न है, छब्बीसवां प्रश्न हम देखेंगे, लेटराइट मिट्टियों का स्वरूप कैसा होता है? ईंट जैसा, तांबे जैसा, बालू जैसा या इनमें से कोई नहीं? तो लेटराइट जो मिट्टी होती है उसका स्वरूप ईंट जैसा होता है। अगला प्रश्न हमारा सत्ताईसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सी मृदा सबसे अधिक उपजाऊ होती है? सबसे उपजाऊ मिट्टी जो होती है वह होती है जलोढ़ मृदा। अगला प्रश्न हमारा अट्ठाईसवां है, रेगुर मिट्टी सबसे ज़्यादा है। रेगुर मिट्टी सबसे ज़्यादा ऑप्शंस हैं आपके महाराष्ट्र, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश या झारखंड। तो रेगुर मिट्टी सबसे ज़्यादा कहाँ पाई जाती है? रेगुर मिट्टी आपकी महाराष्ट्र में पाई जाती है। अगला हमारा प्रश्न है उनतीसवां, किस राज्य में जलोढ़ मिट्टी सबसे कम है? किस राज्य में जलोढ़ मिट्टी सबसे कम पाई जाती है? ऑप्शंस हैं आपके पंजाब, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु या बिहार। तो तमिलनाडु जो क्षेत्र है, राज्य है आपका, उसमें जलोढ़ मिट्टी सबसे कम पाई जाती है। आपके हर एक यूनिट का आपको यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराए जाएंगे। अच्छे से आप तैयारी करते रहिए और अपने दोस्तों के पास अवश्य शेयर किया करिए। जब भी पेपर आपका हो जाए तो आप अवश्य पेपर हमें भेज दिया करिए जिससे हम सॉल्व करा सकें। हमारा अगला प्रश्न है, रेगुर नाम है। रेगुर जो है वह किस मिट्टी का नाम है? ऑप्शंस हैं आपके लाल मिट्टी, काली मिट्टी, कछारी मिट्टी या लेटराइटिक मिट्टी। लेटराइटिक मिट्टी। तो रेगुर जो है वह काली मिट्टी का नाम है। इस प्रकार हमने जो यूनिट सेकंड में मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके टॉपिक्स थे उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हमने देख लिया है। आपको सीधे सीधे यहीं से प्रश्न देखने को मिलेंगे। यह सीरीज पूरी कराई जाएगी, जितने यूनिट हैं सभी के आपको अच्छे अच्छे प्रश्न बताए जाएंगे जो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे। तो चैनल पर बने रहिए, अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। कुछ भी पूछना हो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। PDF नोट्स प्राप्त करने के लिए आप Telegram चैनल ज्वाइन कीजिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।